काउंसलिंग अभी तक क्यों नहीं, स्टूडेंट के साथ खिलवाड़। वेलकम स्टूडेंट, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे, आपको पूरी सच्चाई हम आपको दिखाएंगे Rajasthan bsc nursing प्रवेश परीक्षा 2021 के मतलब चल क्या रहा है पर्दे के पीछे। स्टूडेंट बहुत ही लगभग हजारों की संख्या में स्टूडेंट इस एग्जाम में संलग्न है। यह मामला केवल काउंसलिंग पर अटका हुआ है। पिछले एक पिछले एक महीने से यह मामला सिर्फ काउंसलिंग पर अटका हुआ है। सो मेन मुद्दा यह है, काउंसलिंग अभी तक क्यों नहीं, क्या है, क्या इसे स्टूडेंट के साथ खिलवाड़ माना जाए। सबसे पहले जिन स्टूडेंट ने bsc nursing प्रवेश परीक्षा दी है, मैं उनसे स्पेशली रिकमेंड करूंगा इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और सबसे अधिक शेयर कीजिए, क्योंकि ये आपके लिए बेनिफिट रहेगा। सो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Ruhs आखिरकार काउंसलिंग करवा क्यों नहीं रहा है स्टूडेंट, क्योंकि पिछले लगभग एक साल से लगभग एक साल स्टूडेंट की खराब हो चुकी है केवल एडमिशन एडमिशन में। जी हाँ बिल्कुल, इस मामले में राजस्थान बहुत ही पीछे है। जी हाँ, ऑल इंडिया में bsc nursing के एडमिशन के मामले में सबसे पीछे राजस्थान लग रहा है, क्योंकि कई ऐसी जगह है जैसे कई अलग-अलग स्टेट है, उनमें तो लगभग ये अभी 2021 में ही अटके हुए हैं। कुछ जगह तो 2022 के एप्लीकेशन फॉर्म भी आ गए हैं, लेकिन अभी भी Ruhs सोया हुआ क्यों है, उन्होंने काउंसलिंग क्यों नहीं करवा रहा है स्टूडेंट। लगभग 25 जनवरी को ये एग्जाम कंप्लीट हुई थी, अभी भी काउंसलिंग के बारे में लगभग हजारों की संख्या में स्टूडेंट इसका वेट कर रहे हैं, फिर भी Ruhs सोया हुआ है। स्टूडेंट इस वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि आपकी लगभग एक साल के लगभग साल खराब हो चुकी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, और यदि अभी भी Ruhs counselling करवा लेता है तो अभी भी कुछ नहीं जाएगा, वरना लगभग अगर 10-15 दिन और चले गए तो स्टूडेंट समझो आपका जो एक साल है वो ख़राब हो गया स्टूडेंट, क्योंकि अभी ये सेशन शुरू होना था 2021 मार्च, 2021 सितंबर से लगभग ये सेशन शुरू होना था, लेकिन अभी लगभग मार्च आने वाला है 2022, लेकिन अभी भी ये सेशन शुरू नहीं हुआ है स्टूडेंट। सो आप लगभग सभी, सबसे पहले मैं आपको ऑल इंडिया का मैप दिखाता हूं, उसमें आपको पता चल जाएगा Rajasthan bsc nursing वाले स्टूडेंट कितने पीछे हैं, उनका अभी भी वो 2021 में अटके हुए हैं, काफ़ी जगह 2022 के फॉर्म भी आ गए, लेकिन काउंसलिंग का कोई अता पता नहीं है स्टूडेंट। सो सबसे पहले आपको इंडिया का मैप दिखाता हूँ। सो स्टूडेंट इंडिया का मैप ओपन हो चुका है, इसमें आपको पता चल जाएगा कि राजस्थान में अदर स्टेट में क्या चल रहा है, राजस्थान में क्या चल रहा है। सो स्टूडेंट इंडिया का मैप ओपन हो चुका है। सो आप देख सकते हो यहाँ पर ये राजस्थान है, आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर, और थोड़ा इसको जूम आउट करते हैं तो यहाँ पर देखिए गुजरात, गुजरात में फॉर्म आ चुके हैं, स्टूडेंट एडमिशन हो चुके हैं। इधर मध्य प्रदेश, इधर उत्तर प्रदेश, और यहाँ पर थोड़ा इनके पड़ोसी राज्य और देखिए तो यहाँ पर देखिए हरियाणा, पंजाब। सो स्टूडेंट और यहाँ पर देखिए थोड़ा नीचे और चलते हैं तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स थोड़ा इधर चलते हैं तो यहाँ पर देखिए झारखंड हो गया आपका, और थोड़ा ऊपर चलते हैं तो यहाँ पर देखिए उत्तराखंड, और यहाँ पर देखिए दिल्ली। सो स्टूडेंट आप देख सकते हो राजस्थान के पड़ोसी वाले राज्य में एप्लीकेशन एडमिशन 2021 सेशन है वो लगभग कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी राजस्थान में अभी भी कोई भी इसकी काउंसलिंग पर ही पूरा मामला अटका हुआ है। सो अभी अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लग रहा होगा कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है। स्टूडेंट फ़र्क पड़ता है, लगभग एक साल का भी आपके पूरे कैरियर पर फ़र्क पड़ता है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट्स, Ruhs को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके कैरियर पर एक साल का ज़रूर फ़र्क पड़ता। इन स्टूडेंट्स से आप एक साल पीछे रह जाओगे स्टूडेंट्स, क्योंकि अगर कोई भी अगर बड़ी अब मान लो बड़ी भी कोई भी वैकेंसी निकलती है, जैसे एम्स दिल्ली से निकलती है कोई भी, वो ऑल इंडिया के लिए निकलती है स्टूडेंट। सो इस मामले में आप वैसे ही पीछे रह जाओगे। सो Ruhs को इसके बारे में सोचना चाहिए। लगभग पिछले एक साल से स्टूडेंट इस एग्जाम में संलग्न हुए हैं, लेकिन अभी भी उनका एडमिशन 2021 है वो पूरा नहीं हुआ, कंप्लीट नहीं हुआ स्टूडेंट्स। सो सबसे पहले मैं यदि किस यदि कोई Ruhs का कोई भी अधिकारी इस वीडियो को देख रहा है तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो लगभग जल्द से जल्द आरंभ कर, करवाई जाए। 25 फरवरी से पहले पहले काउंसलिंग की प्रक्रिया वो आरंभ करवाई जाए, क्योंकि फिर सेशन बहुत ही लेट हो जाएगा और स्टूडेंट बहुत ही डीमोटिव हो रहे हैं। इनके लिए बहुत ही उनको लगभग एग्जाम दिए हुए भी एक महीना हो गया, लेकिन अभी काउंसलिंग भी उनकी स्टार्ट नहीं है। सो प्लीज़ सर, कोई भी अगर इस वीडियो को देख रहा है Ruhs से, तो 25 फरवरी से पहले पहले काउंसलिंग स्टार्ट करवाई जाए। और मैं सभी स्टूडेंट जो bsc nursing प्रवेश परीक्षा में संलग्न है उन सभी से मैं निवेदन करूंगा कि प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, क्योंकि आप जितना इस वीडियो को लाइक करेंगे सो आप इस वीडियो की पहुंच ज़्यादा अधिक होगी, और जितनी इस वीडियो की अधिक पहुंच होगी सो ये वीडियो Ruhs तक ज़रूर पहुंचेगा। तो मैं ये आपसे यही निवेदन करूंगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए स्टूडेंट्स। सो कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे समझेंगे कि सर ये आपके लिए फ़ायदे के लिए हो रहा है। सो स्टूडेंट जो समझदार स्टूडेंट है सो हमें इस ऐसे लाइक से कोई फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा। सो स्टूडेंट इसमें आपका सबसे अधिक बेनिफिट है। मान लो यदि अब अगर आप सभी स्टूडेंट्स ने इस वीडियो को सपोर्ट किया, सो स्टूडेंट यदि Ruhs तक पहुंच गया तो काउंसलिंग है वो प्रक्रिया वो जल्द ही प्रारंभ हो सकती है स्टूडेंट। सो मैं सभी स्टूडेंट से निवेदन करूंगा आप हमारा सपोर्ट कीजिए, हम आपके सपोर्ट में हैं स्टूडेंट्स। जितना आपको सिर्फ एक सेकंड में नहीं लगेगा लाइक बटन दबाने में, नीचे लाइक का बटन है स्टूडेंट्स दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ इसे शेयर कीजिए। सो सभी Ruhs के अधिकारियों को पता चल जाए चल सके। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कमेंट बॉक्स, कमेंट बॉक्स में अभी पता चल जाएगा स्टूडेंट्स कितने डिमोटिव है काउंसलिंग को लेकर। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अभी कुछ कर रहे हैं, सर मेरे 25 नंबर आए हैं, क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा? सर मेरे 26 नंबर आ रहे हैं, क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा? सो पिछले वीडियो को कमेंट सेक्शन में चलते हैं सबसे पहले स्टूडेंट्स। सो स्टूडेंट इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको पता चल जाएगा स्टूडेंट कितने सीरियस हैं। सो चलिए सबसे पहले कमेंट के जवाब देते हैं। सबसे पहले कमेंट यहाँ पर पूछ रहे हैं, समीर जी पूछ रहे हैं पैरामेडिकल का क्या हुआ सर? देखिए पैरामेडिकल, देखिए इसमें भी दो प्रकार के होते हैं पैरामेडिकल। एक तो करवाती है आपकी आरपीएमसी पैरामेडिकल करवाती है और दूसरी आपकी ये Ruhs करवाती है। Ruhs की counselling bsc nursing के साथ हो सकती है, जबकि आरपीएमसी डिप्लोमा कोर्सेज करवाती है पैरामेडिकल के, उसके फॉर्म जल्दी निकलने वाले हैं। अगला कमेंट यहाँ पर पूछ रहे हैं, यहाँ पर देखिए न, नवाब सिंह पूछ रहे हैं श्रमिक कार्ड होने पर स्कॉलरशिप मिलती है क्या? जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट्स, किसी भी स्टूडेंट्स के कोई भी स्टूडेंट हो, यदि वो bsc nursing कर रहा है, चाहे प्राइवेट में चाहे गवर्नमेंट में, यदि आपके पास श्रमिक डायरी है तो आप स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करवा सकते हैं। और यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, कैटेगरी एससी चौवन नंबर आए हैं सौ में से, doctor S N medical college मिल सकता है? स्टूडेंट्स देखिए राहुल जी कोई कंफर्म नहीं है कि आपको मिल जाएगा। सो आपको मतलब doctor S N medical college जरूर फिलअप कर देनी है, उम्मीद है आपको मिल जाएगा। चौवन बहुत ही अधिक अंक होते हैं, वो भी एससी कैटेगरी में। अगला यहाँ पर कमेंट कर रहे हैं, यहाँ पर बंटी कुमार सर चौवन है गवर्नमेंट कॉलेज एससी से, जिस बिल्कुल मिल सकता है। सो स्टूडेंट लगभग कमेंट में देख रहा हूँ यहाँ पर यही कर रहे हैं देखिए। और यहाँ पर देखिए ये क्या श्वेता सिंह जी ने कमेंट किया है, ईयर भी बता दो 2022। देखिए ये जो राजस्थान Ruhs है, देखिए सविता जी ने बिल्कुल सही क्वेश्चन किया है। देखिए इन्होंने पूछा है ईयर भी बता दो 2022 या 2023। देखिए सविता जी राजस्थान में बिल्कुल भी पीछे चल रहा है सब कुछ मामला, अभी 2022 चल रहा है ईयर, ईयर तो 2022 चल रहा है, लेकिन एडमिशन 2021 के हो रहे हैं। आप सोच सकते हो कितना पीछे चल रहा है। अभी 2022 में 2022 के एडमिशन होने चाहिए, लेकिन 2021 के एडमिशन हो रहे हैं अभी। सो एक साल वैसे कोरोना के कारण पीछे चल रहा है। एडमिशन 2021-22 के हो रहे हैं, अभी 2022 के एडमिशन होंगे अभी ट्वेल्थ के एग्जाम के बाद में। अगला है thank you sir thanks. So काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे ही पूछ रहे हैं कि सर मेरे इतने नंबर है, इतने अंक है। सो मैं कोई भी यदि मैं अभी Ruhs से केवल यही निवेदन करूंगा सर प्लीज़ काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो जल्द से जल्द प्रारंभ की जाए। काफ़ी सारे स्टूडेंट डिमोटिव हो रहे हैं और बहुत ही अधिक सब्र कर लिया, इससे सब्र नहीं होगा क्योंकि लगभग एक साल हो गया काउंसलिंग की वेटिंग करते हुए, अभी भी कोई अपडेट हमें नहीं दी गई है। सो आपसे निवेदन है 25 फरवरी से पहले काउंसलिंग करवाए। और स्टूडेंट्स आपका केवल यही काम है, वीडियो को लाइक कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए, हम आपकी बात आगे तक जरूर पहुंचाएंगे। स्टूडेंट्स आपकी और हमारी कम्युनिटी ऐसे ही मजबूत होगी। हम आपको, हमारा यही लक्ष्य है कि आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिले स्टूडेंट, बेस्ट से बेस्ट कॉलेज आपको मिले, हमारा यही लक्ष्य है, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, आपको बेस्ट से बेस्ट मिले। आप अच्छे से bsc nursing करके अच्छे से जॉब है वो प्राप्त कीजिए स्टूडेंट। सो काफ़ी सारे स्टूडेंट देखिए यही कमेंट कर रहे हैं सर मेरे इतने नंबर है, इतने नंबर है।
यहाँ पर देखिए टोटल कितने कॉलेज, ये बिल्कुल सभी कॉलेज यहाँ पर भर सकते हो। देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट यही कमेंट कर रहे हैं। सो सभी कमेंट्स का जवाब देना मुश्किल नहीं है। तो स्टूडेंट्स मैंने बता दिया कि एक वीडियो मैंने बता दिया कि 30 से जिन स्टूडेंट से 30 से कम है उनको क्या करना चाहिए, और मैंने एक कट ऑफ का वीडियो भी बना दिया कि मतलब किन स्टूडेंट को मिलेगी कौन से कॉलेज, वो भी मैंने वीडियो बना दिया, वो देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा आपको कौन सी कॉलेज मिलेगी। सो स्टूडेंट इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को मैं पहली बार बोल रहा हूँ लाइक कीजिए ताकि Ruhs के किसी भी अधिकारी के पास पहुंचे। और मैं Ruhs वालों से निवेदन करूंगा प्लीज़ काउंसलिंग जल्द से जल्द करवाए। स्टूडेंट्स को एक साल हो गया इंतजार, घर बैठे हुए एक साल हो गया है, पक गए। सो प्लीज़ जल्दी कीजिए। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।